महाराष्ट्र में OVC पिछले कई दिनों से महाराष्ट्र में आते हैं, कभी औरंग जेब के नाम से नारे लगाते हैं, कभी स्टेज पे खड़े रहे के भढ़काऊ भाषन देते हैं OVC जी ने एक चीज याद रखना चाहिए, कि ये महाराष्ट्र में उद्दफ ठाकरी जी की सरकार नहीं है, जो आपके नारे बरदाश किये जाएंगी या बढ़काऊ भाषन आप जो दे रहे हैं, महाराष्ट्र में आके, मुझे लगता है OVC ने अपने लिमिट में रहना चाहिए, वो लिमिट क्रॉस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये महाराष्ट्र में चत्रवती शिवाजी महाराच के विचार चलते हैं, OVC के भढ़काऊ भाषन और और अरंग जेब के नारे नहीं चलेंगे, ये याद रखना चाहिए, उसके बाद महाराष्ट्र में आने की उन्होंने ताकत रखनी चाहिए